हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का हमारे YouTube channel Rudra nursing express में हार्दिक स्वागत है। आज का हमारे important topic community health nursing के अंतर्गत आज हम लोग referral system के बारे में चर्चा करेंगे। हम इस वीडियो में जानेंगे इसकी क्या डेफिनेशन होती है, सिलेक्शन ऑफ द पेशेंट यानी कि पेशेंट का कैसे चुनाव किया जाता है, हेल्थ केयर के क्या क्या लेवल्स होते हैं, एक referral system में क्या क्या स्टेप्स होते हैं। जब भी हम किसी पेशेंट को रेफ़र करते हैं तो उनके लिए कुछ स्पेशल पॉइंट्स होते हैं, उनको हम कंसीडर करेंगे। यहाँ पे एक referral register के बारे में हम लोग यहाँ डिस्कशन करेंगे। तो कंप्लीट कॉन्सेप्ट आपको यहाँ पे हिंदी प्लस इंग्लिश में समझने को मिलेगा। और जो भी वीएसएस चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं, चैनल को एनालाइज जरूर करें। यदि मेरे द्वारा बनाए गए कंटेंट आपके लिए हेल्पफुल होता है, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, साथ में नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल पे क्लिक कर लें। वीडियो का pdf आपको हमारे Telegram Channel पर मिल जाएगा, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो आइए टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। चलिए, तो सबसे पहले हम बात करते हैं डेफिनेशन की। When the patient is sent from the health care having a fewer resources and facilities to the health center or hospital which has more resources and facilities is called referral system. देखिए क्या कहना चाहता है, किसी पेशेंट को हम तभी एक अस्पताल से दूसरे अस्पताल में रेफ़र करते हैं। मान लीजिए एक अस्पताल है, ठीक, लेकिन उस अस्पताल में जो रिसोर्सेज हैं, जैसे आपके ड्रग्स हो गए, इक्विपमेंट्स हो गए या फैसिलिटीज़ हैं, वो उतनी अच्छी नहीं है। तो क्या करेंगे हम, हम ऐसे अस्पताल में पेशेंट को शिफ्ट करेंगे या उसको ट्रांसफ़र करेंगे जहाँ की रिसोर्सेज और फैसिलिटी सबसे अच्छी होती हैं, तो वहाँ पेशेंट को ट्रांसफ़र करना क्या कहलाता है, referral system कहलाता है, राइट। चलिए नेक्स्ट हमारा व्हेन टू रेफ़र, पेशेंट को कब हम रेफ़र करेंगे, या इसको हम ऐसे भी कह सकते हैं selection of the patient for referral, यानी कि कौन से ऐसे पेशेंट हैं जिनको हमें रेफरल के लिए सेलेक्ट करना, राइट। तो सबसे पहला पॉइंट क्या है, when the physician is dissatisfied with the patient's progress, ठीक है, यदि हमारा जो फिजिशियन है वो असंतुष्ट है कि मतलब जिस तरह से पेशेंट को पेशेंट के हेल्थ में प्रोग्रेस होनी चाहिए उस प्रकार से जब नहीं हो रही होती है, तो उस केस में क्या करेगा हमारा जो डॉक्टर है, फिजिशियन, वो रेफर करेगा पेशेंट को। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्या पॉइंट हमारा, when the patient और his family shows doubt और lack confidence in the diagnosis and management. दूसरी कंडीशन ये हो सकती है कि मान लीजिए पेशेंट है या उसके परिवार है, ठीक, तो उसे जो है संदेह है कि यहाँ पे प्रॉपर तरीके से डायग्नोसिस नहीं हुआ है या वहाँ पे अच्छा मैनेजमेंट नहीं है, तो इस केस में भी जो है वो डॉक्टर से कह के रेफ़र करा सकता है दूसरे अस्पताल में, राइट। चलिए नेक्स्ट क्या हमारा, when the physician need specified investigation. याद रखिएगा जब किसी फिजिशियन को स्पेसिफाइड यानी कि विशेष प्रकार के इन्वेस्टिगेशन की ज़रूरत पड़ती है पेशेंट के लिए और वो वहाँ सुविधा नहीं है, ठीक है, तो इस केस में भी डॉक्टर जो है पेशेंट को रेफर कर सकता है। क्लियर है बिल्कुल। चलिए नेक्स्ट हमारा पॉइंट है to provide better diagnostic and therapeutic health services, ठीक है, यानी कि बेहतर डायग्नोस्टिक सर्विसेज के लिए और उसको बेहतर ट्रीटमेंट मिल सके, इसलिए भी जो है डॉक्टर पेशेंट को रेफर कर सकता है, राइट। चलिए नेक्स्ट क्या हमारा to save the life of patient, यानी कि पेशेंट की हमें रोगी की जान बचाना है तो उस केस में भी जो है हम लोग पेशेंट को रेफर कर सकते हैं, राइट। चलिए नेक्स्ट हमारा to prevent any further complications in patient, यानी कि रोगी में किसी भी प्रकार के आने वाले जो कॉम्प्लिकेशंस है, जटिलताएं हैं, उनको ना आए या उनको रोकने के लिए क्या है पेशेंट को वो डॉक्टर उसको रेफर कर सकता है दूसरे अस्पताल में। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट हमारा है when requirement for multi disciplinary care, ठीक है। मल्टी डिसिप्लिनरी केयर से मतलब क्या होता है, इसको हिंदी में हम लोग कहते हैं बहुविषयक देखभाल, यानी कि पेशेंट को जब एक से ज़्यादा उसको देखभाल की ज़रूरत है, ठीक है, और वो सर्विस वहाँ पे हॉस्पिटल में नहीं मिल पा रही है, तो ऐसे केस में क्या है हमारे जो फिजिशियन है वो पेशेंट को दूसरी जगह रेफर कर सकते हैं। क्लियर है। चलिए अगला हमारा है when patient have acute और लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन, यानी कि हमारे जब पेशेंट को अगर कोई लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन है, ठीक है, यानी कि जीवन घातक उसकी कोई ऐसी कंडीशन है कि उसकी मृत्यु हो सकती है, ठीक है, या स्थिति बहुत ही ज़्यादा गंभीर है, तो ऐसे केस में भी हम लोग पेशेंट को रेफर कर सकते हैं। क्लियर है। चलिए अब हम बात करेंगे लेवल्स ऑफ हेल्थ केयर, ठीक है। तो हेल्थ केयर में कितने प्रकार के लेवल्स होते हैं, तो यहाँ पे जनरली तीन कैटेगरी में हमने उसको डिवाइड किया है। एक होता है हमारा प्राइमरी हेल्थ केयर, दूसरा होता है सेकेंडरी हेल्थ केयर और तीसरा जो होता है हमारा टर्सरी हेल्थ केयर होता है, राइट। चलिए तो सबसे पहले हम बात करेंगे प्राइमरी हेल्थ केयर के बारे में, ठीक है। तो सबसे पहले हमारा लिखा है it is the first point of contact most people, ठीक है। देखिए यहाँ पे first first point of contact से मतलब क्या है, ज़्यादातर देखिए प्राइमरी हेल्थ केयर में क्या होता है कि ज़्यादातर सबसे पहले कोई भी मतलब पेशेंट है, ठीक है, बीमार हुआ है, तो वो सबसे पहले जो है आ, कोई भी डॉक्टर से टकराएगा, ठीक है। तो सबसे पहले ही पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट हो गया, मोस्टली पीपल जो है पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट होते हैं, यानी कि डॉक्टर से वो किसी न किसी प्रकार से वो संपर्क में आते हैं, ठीक। Primary care is provided by general practitioners like general physicians और नर्स, ठीक है। यहाँ पे याद रखिएगा जो प्राथमिक देखभाल है वो किनके द्वारा प्रदान किए जाते हैं, जो हमारे जनरल प्रैक्टिशनर्स होते हैं, जैसे हमारे जनरल फिजिशियन हो गए, नर्सेज हो गए, ठीक, तो इनके द्वारा जो है यहाँ पे ये प्राथमिक स्वास्थ्य प्रदान किए जाएगा इनके द्वारा, ठीक है। तो याद रखिएगा ये जो डॉक्टर्स और नर्स होते हैं इनको इस प्रकार से हम लोग इनको एजुकेट करते हैं कि वो प्रॉपर तरीके से डायग्नोज कर सकें और विस्तृत मात्रा में जो है कॉमन जैसे जो कंडीशंस, कॉमन जो इलनेस होती हैं, जैसे जुकाम है, फीवर है या इंजरी हो गई, तो उनका प्रॉपर कैसे जो है ट्रीटमेंट किया जाए, ठीक, प्रॉपर कैसे उनका डायग्नोसिस किया जाए, ठीक। तो इनको जो हम लोग यहाँ पे इनको प्रशिक्षण दिया जाता है कि इनको जनरल प्रैक्टिशनर्स हो गए और नर्सेज हो गए, राइट। चल नेक्स्ट हमारा पॉइंट है primary health care provide in sub centres और पीएचसी। याद रखिएगा प्राथमिक जो देखभाल होते हैं वो कहाँ प्रदान किए जाते हैं, तो आपके सब सेंटर्स हो गए, ठीक है, पीएचसी हो गया यानी कि प्राइम प्राइमरी हेल्थ सेंटर हो गए, ठीक।
ठीक, तो यहाँ पे जो है डॉक्टर के डॉक्टर बैठते हैं और नर्स होती हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो भी पेशेंट आएगा वो क्या है, फर्स्ट पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट, यानी कि सबसे सबसे पहले क्या होगा कि डॉक्टर जो पेशेंट होते हैं वो प्राइमरी हेल्थ सेंटर हो गए या सब सेंटर हो गए, तो वहाँ पर जाते हैं और डॉक्टर के संपर्क में आते हैं, इसीलिए इसको हम कहते हैं फर्स्ट पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट, ठीक। अब मान लीजिए कि पेशेंट की कंडीशन थोड़ी ज़्यादा ख़राब है, ठीक है, वो सर्विसेज वहाँ पे अवेलेबल नहीं है, रिसोर्सेज अवेलेबल नहीं है, तो ऐसे केस में क्या करेंगे, हमारा जो जनरल फिजिशियन है वो सेकेंडरी हेल्थ केयर को क्या करेगा, रेफर कर देगा। क्लियर है। चलिए, तो आइए अब हम समझते हैं सेकेंडरी हेल्थ केयर के बारे में। तो सेकेंडरी केयर यानी कि जो द्वितीयक देखभाल होती है इज़ प्रोवाइडेड बाय स्पेशलिस्ट। यहाँ पे स्पेशलिस्ट के द्वारा जो है देखभाल प्रदान की जाएगी, जैसे हमारे कार्डियोलॉजिस्ट हो गए, ऑन्कोलॉजिस्ट हो गया, ठीक है। चलो नेक्स्ट हमारा secondary health care provide in CSC और डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल। याद रखिएगा जो सेकेंडरी हेल्थ सर्विसेज होती हैं, देखभाल जो होती हैं, ये कहाँ प्रदान की जाएंगी, आपके कम्युनिटी हेल्थ सेंटर हो गया और जिला अस्पताल में जाए। क्लियर है। चलो अब मान लीजिए कि सेकेंडरी हेल्थ केयर मैं आपने पेशेंट को दिखाया वहाँ पे, ठीक है, तो वहाँ पे क्या है, सर्विसेज नहीं मिल पा रही हैं, जैसे पेशेंट को प्रोग्रेस होना चाहिए, उसके हेल्थ में सुधार होना चाहिए, ठीक है, या वहाँ पे रिसोर्सेज नहीं अच्छे तरीके से, अच्छे प्रकार से रिसोर्सेज नहीं मिल पा रहे हैं, तो ऐसे केस में क्या होगा कि जो सेकेंडरी हेल्थ केयर है वो कहाँ पे रेफर करेगा, आप टर्सरी हेल्थ केयर में रेफर कर देगा, राइट। चलिए, तो टर्सरी हेल्थ केयर क्या है, it is the most specialised level of care, ठीक है, यहाँ पे स्पेशल प्रकार के जो है देखभाल पेशेंट को दी जाती है, ठीक है, केयर उनको दी जाएगी, ठीक है। And is typically provided by regional hospital. याद रखिएगा टर्सरी हेल्थ केयर में कौन कौन आ जाते हैं, तो आपके क्षेत्रीय अस्पताल आ जाते हैं, ठीक है, कौन कौन आ जाता है, एक रीजनल हॉस्पिटल हो गया और हमारे मेडिकल कॉलेज आ जाते हैं इसके अंतर्गत, ठीक है, जहाँ पे पेशेंट के स्पेशलाइज प्रकार का केयर जो है प्रदान किया जाएगा, ठीक। तो tertiary care providers offer highly specialized treatment for complex medical condition such as organ transplant, ठीक है। तो यहाँ पे जो टर्सरी हेल्थ केयर है, यहाँ पे क्या होता है, विशेष प्रकार का ट्रीटमेंट पेशेंट को दिया जाता है, ठीक है। उनकी कंडीशन पेशेंट की यहाँ बहुत ही ज़्यादा ख़राब है, तो कौन कौन सी यहाँ पे कंडीशन हो सकती है, जैसे मान लीजिए ऑर्गन ट्रांसप्लांट करना है या ब्रेन इंजरी है उसका ऑपरेशन करना है, कैंसर का ट्रीटमेंट है, ठीक है। तो ये सब कहाँ पे हो गए, आपके रीजनल हॉस्पिटल हो गए, ठीक है, मेडिकल कॉलेज हो गए, ठीक। तो यहाँ पे जो है आपके टर्सरी हेल्थ केयर प्रकार की सर्विसेज प्रोवाइड किए जाएंगे। क्लियर है बिल्कुल। चलिए अब हम बात करते हैं स्टेप्स ऑफ referral system, ठीक है। क्या एक referral system में कौन कौन से स्टेप्स होते हैं, चरण होते हैं। तो सबसे पहले हमारा क्या होता है, सब सेंटर होता है, क्लियर है। सब सेंटर से अगर सर्विस वहाँ पे नहीं मिल पा रही तो उसको बाद कहाँ पे रेफर करेंगे हम लोग, प्राइमरी हेल्थ सेंटर्स में करेंगे, ठीक है, पीएचसी हो गया, ठीक, पीएचसी से कहाँ करेंगे, community हेल्थ सेंटर हो गया हमारा, ठीक है, community हेल्थ सेंटर से कहाँ होगा, सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल हो गए, ठीक, सब डिस्ट्रिक्ट से कहाँ हो गया हमारा, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल हो गया। और जिला अस्पताल से कहाँ होगा, मेडिकल कॉलेज के जो हॉस्पिटल्स होते हैं वहाँ पे हम रेफर कर सकते हैं, ठीक। मेडिकल कॉलेज से कहाँ किया जाएगा, जो हमारे सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल्स होते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार आपने देखा कि कौन कौन से स्टेप्स हैं इसमें, तो याद रखिएगा सेवन स्टेप्स हैं। वन टू, पहला वन हो गया हमारा, two three four five six and seven, ठीक है। तो याद रखिएगा सेवन स्टेप्स होते हैं referral system में, राइट। चलिए अब हम बात करेंगे points to be kept in mind while referring a patient. जब किसी पेशेंट को हम रेफर कर रहे होते हैं तो याद रखिएगा कुछ यहाँ विशेष प्रकार के स्पेशल पॉइंट है, उनको आपको माइंड में रखना है। तो सबसे पहला है patient should be sent with referral slip. कभी भी पेशेंट को जब हम रेफर करते हैं तो उसको referral स्लिप के साथ में भेजें, ठीक है। दूसरा क्या हमारा, ड्यूरिंग ट्रांसपोर्टेशन, यानी कि पेशेंट को जब हम एम्बुलेशन के द्वारा एक जगह से, एक हॉस्पिटल से दूसरे हॉस्पिटल पर जब हम शिफ्ट कर रहे होते हैं तो आईवी फ्लूइड हो गया, ऑक्सीजन एडमिनिस्ट्रेशन है, मेडिसिन है, ये हमें कंटिन्यू रखना है उसको, ठीक है, बंद नहीं करना बिल्कुल, राइट। चलिए during transportation provide comfortable position to the patient, ठीक है, यानी कि ट्रांसपोर्टिंग के ट्रांसपोर्टेशन के समय हमें पेशेंट को जो है आरामदायक स्थिति में पेशेंट को लाना चाहिए, ठीक है, या उसको रखना चाहिए, क्लियर है। चलिए नेक्स्ट है unnecessary crowds of relatives should be prevented from going in the patient vehicle, ठीक है, यानी कि जब पेशेंट व्हीकल में जा रहा हो, ठीक है, एंबुलेंस में जा रहा हो, तो अनावश्यक जो रिश्तेदारों की जो भीड़ है वो ना उसमें जाए, ठीक है, इससे क्या होगा, दिक्कत होती है पेशेंट को, राइट। चलिए नेक्स्ट क्या हमारा, during transportation one nurse should be with in patient, ठीक है, याद रखिएगा जब भी कोई पेशेंट को रेफर किया जाता है तो उसके साथ में व्हीकल में एक पेशेंट, एक नर्स जो है जरूर उसके साथ में होगी, राइट। चलिए अगला हमारा पॉइंट है provide psychological support to the patient और his family, ठीक है, ऐसी कंडीशन में, ठीक, रोगी या उसके परिवार को जो है मनोवैज्ञानिक सहायता प्रदान करनी चाहिए, क्लियर है बिल्कुल। चलिए आइए अब हम बात करते हैं एक referral register, ठीक है, यानी कि जो referral register होता है, जो रेफरल फॉर्मेट होता है, उसमें क्या क्या चीज़ें इंडिकेट होती हैं, क्या क्या इन्फॉर्मेशन होती हैं। तो सबसे पहला क्या हमारा name of referring health institution, यानी कि जिस अस्पताल ने पेशेंट को रेफर किया है उस अस्पताल का क्या नाम होगा, ठीक। चलिए रेफर करने वाले आ, जो अस्पताल है उसका डॉक्टर का क्या नेम होगा, ठीक है, name of the doctor of the referring health institution. Patient का क्या नेम है, उसकी एज और सेक्स क्या होगा, फादर्स या उसके हस्बैंड का नेम क्या है, ठीक है। चलिए अगला क्या हमारा एड्रेस क्या होगा उसका, ठीक है, ये हम उसमें इंडिकेट करेंगे। अगला है हमारा name of the health institution to which the patient is referred, यानी कि जिस अस्पताल के लिए हमने पेशेंट को रेफ़र किया है उस अस्पताल का क्या नाम है, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्या है, name of the doctor of the health institution to which the patient has been referred, यानी कि जहां हमने पेशेंट को रेफ़र किया है तो उस डॉक्टर का क्या नाम है, ठीक, वो हम इंडिकेट करेंगे यहाँ पे। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्या हमारा रजिस्ट्रेशन नंबर, ठीक है, यानी कि पंजीकरण संख्या क्या होगी पेशेंट की, वो हम यहाँ पे इंडिकेट करेंगे, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्या है हमारा date and time of referral, जब हमने रेफ़र किया है तो कौन सी डेट थी और कितने टाइम जो है पेशेंट को रेफ़र किया वो हम इंडिकेट करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्या है रीज़न फॉर रेफरल, रेफरल जो हमने पेशेंट को किया है तो क्यों किया, क्या कारण था, वो हम यहाँ पे लिखेंगे, ठीक। चलिए अगला क्या हमारा प्रोविजनल मेडिकल डायग्नोसिस, ठीक, आपने क्या जो है आ, क्या निदान लिखे हैं, क्या क्या निदान किया है पेशेंट के साथ में, क्या क्या डायग्नोसिस किया है, वो हम यहाँ पे इंडिकेट करते हैं, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्या है clinical notes and treatment, patient को क्या क्या ट्रीटमेंट दिया है, क्लिनिकल नोट्स, वो सारे हम यहाँ पे रिकॉर्ड करेंगे, ठीक। चलिए दूसरे क्या है नर्सेस इन्वॉल्व, कौन कौन सी नर्सेस इसमें शामिल थे, ठीक है, तो वो हम यहाँ पे इंडिकेट करेंगे, उनका नाम लिखेंगे यहाँ पे, ठीक। और लास्ट जो हमारा पॉइंट होगा सिग्नेचर ऑफ रेफरिंग फिजिशियन, यानी कि जिस डॉक्टर या फिजिशियन ने पेशेंट को रेफर किया है उसके यहाँ पे लास्ट में साइन होंगे। क्लियर है बिल्कुल। चलिए आशा करता हूँ टॉपिक आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। टॉपिक कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं, और यदि आपको वीडियो पसंद है तो उसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर किया करें। और यदि आपको कोई भी क्वेरी हो या कोई आपको टॉपिक पूछना है तो उसको comment box में ज़रूर लिखें, उसको आंसर देने में मुझे खुशी मिलेगी। तो तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, take care, bye bye, thank you so much.